मैं आपकी होस्ट Siraj बात कर रही हूँ। आज हम बात करेंगे वर्ड GIVE की। GIVE जो है वो वर्ब है, उसको उसका COLLOCATION की बात करेंगे कि उसके COLLOCATIONS के साथ उसकी जो मीनिंग्स हैं, जो जुमले हैं, तो उसकी हम बात करेंगे। तो जैसे पहला वर्ड है GIVE। GIVE का मतलब बेसिकली है देना, लेकिन ये डिफरेंट डिफरेंट अल्फाज के साथ मिलकर COLLOCATIONS करके इसको उसकी जो है वो मीनिंग सिमिलर भी हो सकती है और चेंज भी हो जाती है। ठीक है, तो जैसे है GIVE, GIVE a lift, इसकी मीनिंग है take a person in a car, यानी कि अपनी कार में किसी को बिठा के छोड़ कर आना। अगर जैसे कभी हम लोग जा रहे होते हैं, रास्ते में देखते हैं कि कोई खड़ा हुआ है, कोई जानने वाला है, कोई दोस्त है, कोई फैमिली मेम्बर है जो जिसको हम जानते हैं, तो हम उसको ऑफ़र करते हैं कि आपको हम छोड़ के आते हैं, आप बैठो हमारी कार में। ठीक है, उसका जुमला है I will give you a lift, मैं आपको लिफ्ट देती हूँ, मैं आपको अपनी गाड़ी में बिठाती हूँ और छोड़ के आती हूँ। ठीक है, दूसरा है GIVE me a hug, मुझे गले लगाओ, गले लगाना। GIVE me a hug का मतलब है मुझे गले लगाओ, यानी पुट आर्म्स अराउंड मी, इसकी इंग्लिश मीनिंग है पुट आर्म्स अराउंड मी। उसका जुमला है she gave me a hug, उसने मुझे गले लगाया। ठीक है, और तीसरा जुमला है GIVE me a ring. यहाँ पर रिंग का मतलब है फ़ोन, इसकी मीनिंग है फ़ोन मी, यानी कि इसका मतलब है मुझे कॉल करो। GIVE me, जैसे इसका, इसको ऐसे भी बोलते हैं give me a ring, give me a call, उसको ऐसे भी इंग्लिश में बोलते हैं GIVE me a call. इसका जुमला है give me a ring when you arrive. जैसे अपन अक्सर बच्चे को बोलते हैं कि आप पहुंच जाओ ना तो हमें फ़ोन करना कि हम पहुंच गए तो हमें तसल्ली हो जाए। या कोई फैमिली बाहर जा रही होती है या किसी दूसरे मुल्क जा रहे होते हैं तो हम बोलते हैं कि आप फ़ौरन से जब जैसे पहुँचो वहाँ पर तो हमें फ़ोन करना, GIVE me a call, तो हम लोगों को तसल्ली हो जाए। ठीक है, और है give me a hand. Give me a hand का यहाँ पर मतलब है मदद करना, किसी की मदद करना। यहाँ पर है GIVE me a hand यानी कि हेल्प मी, मेरी मदद करो। ठीक है, मेरी मदद करो, हेल्प मी। इसका जुमला है could you give me a hand, could you please give me a hand, आप मुझे मेरी मदद करोगे। ठीक है, आप मेरी मदद करोगे, could you give me a hand. और उसके बाद है GIVE me a kiss, किस करना यानी कि किसी को किस करना, किस मी। ठीक है, तो इसका जुमला है she gave me a kiss, इसने मुझे किस की।
उसके बाद है Give me a smile, यानी कि मुस्कुराना, किसी को देखकर मुस्कुराना। उसका इंग्लिश मीनिंग है Smile at me, मेरी तरफ मुस्कुराओ, मेरी तरफ देखकर मुस्कुराओ। इसका जुमला है She gave me a big smile, इसने मुझे देखकर एक बहुत अच्छी, बहुत बड़ी स्माइल की, बहुत अच्छे तरीके से कोई मुस्कुराया, ठीक है। और है Give advice, एडवाइस का मतलब है नसीहत करना। इसका यहाँ पर है यानी कि किस इसका इस, ये बोला ये बोला है कि कि ये या, ये बोलना चाह रहा है कि यहाँ पर कि किसी को किसी काम के लिए उसको एडवाइस करना। Give someone what they should do, give someone what they should do, यानी किसी को बोलना कि आपको क्या करना चाहिए, किसी को नसीहत जैसे हम लोग बोलते हैं ना करना। My mum gave me good advice, मेरी मम ने मुझे अच्छी नसीहत की, ठीक है। उम्मीद है कि आपको ये समझ में आया होगा, आए होंगे कोलोकेशन Give के, जो एक अल्फाज Give है उसको दूसरों के साथ मिलाकर हम लोग उसका कैसे इस्तेमाल कर सकते हैं रोज़मर्रा की ज़िंदगी में, हमारी बातचीत में, ठीक है। तो उसको ज़रूर यूज़ कीजिएगा। तो उम्मीद है कि आपकी जितना ज़्यादा यूज़ करोगे उतनी ज़्यादा आपकी वोकेबलरी बढ़ेगी, ठीक है। तो मेरी इस वीडियो को लाइक करना, शेयर करना और सब्सक्राइब करना।